आपने अक्सर देखा होगा, कि जब भी company के results, news में आते हैं, उसके बाद stock market में company के shares के price में तुरंत बदलाव मिल जाता है या तो वो price एकदब मुपर चले जाते हैं, या फिर वो price नीचे चले जाते है So ये जो company के main information होती है, जिसके basis पे company के shares के price में बदलाव होता है इसको technically का जाता है price sensitive information ये price sensitive information, जिन लोगों के पास होती है, उन लोगों के ऊपर एक नियम लागू होता है और उस नियम का नाम होता है insider trading Insider trading का मतलब ये होता है, कि company के rules के हिसाब से, अगर आप के पास ऐसी कोई भी जानकारी है जिसको price sensitive information का जा सकता है, मतलब जिसके वज़े से company के shares के price उपर या नीचे जा सकते है तो आपको ये ध्यान रखना है कि ये information आप कभी किसी के साथ share ना करें जब तक ये information public ना हो जाए, अगर आप ऐसे करते पाए जाते हैं, तो you are the defaulter of insider trading और ये insider trading की बहुत बड़ी सजा होती है ये और ऐसी और अधिक जानकारी जानने के लिए इस channel को तुरंट subscribe करें अगर ये video पसंद आए, इस video को like करें और सभी के साथ share करें